गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope you all are rocking. सबसे पहले welcome you all in our YouTube channel BPositive. As you know myself Prashant Yadav. So, uh, ये जो एक नया सेशन है, जिस इस सेशन में हम आपके सबसे पहले दो मिनट लेंगे, ठीक है? तो आप दो मिनट पहले दे दीजिएगा मुझे, शांति से सुन लीजिएगा। जैसे कि आपको पता है कि हम इससे पहले हिंदी न्यूज़पेपर, मतलब मैं प्रशांत खुद हिंदी का दैनिक जागरण न्यूज़पेपर लाता था, बट अब वो जो इनिशिएटिव है या जो वो श्रृंखला है दैट इज़ कंटिन्यूड बाय अभी जो vatshika मैम है वो लेके आ रही हैं आपके साथ। डिस्कशन बहुत अच्छा चल रहा है। तो मैं सोचा कि मैं काम करता हूँ कि जो अपना IndianExpress newspaper होता है, English वर्जन का भी आपके साथ डिस्कस करते हैं। इससे क्या हो जाएगा कि आप अगर आप you are willing to watch Hindi newspaper तो आप vatshika मैम वाला वीडियोस देख लीजिएगा, दैनिक जागरण का जो रहता है। अगर आप कहीं ना कहीं सोच रहे हैं कि English का कुछ ऐसा मिल जाए जो कि बहुत क्रिस्प टाइम पे और आपको न्यूज़ का पता चल जाए कि क्या है, तो वो मैं सोच रहा था या सोचा मैंने, तो मैं आपके साथ ला रहा हूँ IndianExpress की जितनी भी न्यूज़ेज़ होंगी जो कि more relevant to our exams and जो होता है ना कि हमारे जो सोशल इम्पैक्ट्स रहते हैं, हमारे थिंकिंग के रहते हैं, कुछ ऐसे सोशल इश्यूज़ होते हैं वी शुड नो एंड हमें उन पर ध्यान देना चाहिए, तो वो आपके साथ डिस्कस करेंगे यहाँ पे। मोर और लेस कहीं ना कहीं हमारा ये रहता है कि जो हमारे एग्ज़ाम्स होते हैं, uppsc तो बहुत बड़ा एग्ज़ाम हो गया, बट जो भी छोटे मोटे एग्ज़ाम्स होते हैं, जो भी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमें अपने दिमाग में स्ट्राइक करवानी चाहिए, that will I cater in always in our session. तो ये तो बात हो गई कि मैं क्या लेके आ रहा हूँ, क्या इनिशिएटिव है। अभी कुछ लोगों का डाउट ये रहता है, किस लिए भी है कि देखिए बाइलिंगुअली हो जाएगा, हम हिंदी भी जानेंगे अंग्रेजी भी जानेंगे, तो ओवरऑल जो हमारी लैंग्वेज पे कमांड है वो थोड़ा सा फ़ायदा होगा, एनहांस तो होगा ही धीरे धीरे। तो मैं आपको ये मतलब रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अगर एक बार वो वीडियो देखेंगे हिंदी वाला vatshika मैम का, तो आप एक बार इस वीडियो को भी देखिएगा एंड आप कंपेयर कीजिएगा कि हिंदी English में कहीं, क्योंकि कुछ बहुत सारी न्यूज़ेस तो सिमिलर ही होंगी, तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसा है। तो ये उन लोगों के लिए है या हमारे उन दोस्तों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा जो इनिशियल फेज़ में होते हैं ट्रांजिशन के, मीन्स एक लैंग्वेज से दूसरे लैंग्वेज में जाने के लिए। क्योंकि अगर हम देखें कि सबसे, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है कि हम इनिशिएशन कैसे करें अपने English न्यूज़पेपर में पढ़ाई का। तो ये माइट भी आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है कि आप पहले हिंदी के देख लीजिएगा एंड इसके बाद English का, तो आप स्लोली स्लोली आप देखेंगे कि काफ़ी स्ट्रेंथन होते चले जा रहे हैं। आप नॉट ओनली इन वोकेबुलरी, आपके sentence framing and understanding of जो थॉट्स है English का जो, वो भी समझ में आएगा। तो आई होप कि अच्छा हो एंड फिंगर क्रॉस्ड की सक्सेस हो और आपके लिए फ़ायदेमंद हो। चलिए बात कर लेते हैं pdf की, कि बहुत सारे जो हमारे साथी रहते हैं वो सोचते हैं कि pdf कहाँ से मिलेगी। तो मैंने आपको पहले बताया था, जैसे ये वीडियो बना रहा हूँ इसके डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो मैंने अपने टेलीग्राम का लिंक दे रखा है। अगर आपको वहाँ से लिंक जाने से नहीं मिलता है तो आप टेलीग्राम में जाइए, वहाँ पे सर्च कीजिए BPositive PRASHANT। देखिए यहाँ पे रेड से मैंने नाम लिखा है ना, जो एक हमने रेक्टेंगुलर शेप के अंदर कर रखा है, तो BPositive PRASHANT, कहीं भी स्पेस नहीं, आप वर्ड्स देख लीजिए। जैसे डालेंगे तो जो अपने यूट्यूब चैनल का लोगो है ना Bpositive का, वही सेम लोगो Telegram channel का भी है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर मैं हिंदी का जो दैनिक जागरण न्यूज़पेपर था उसकी pdf, एंड जो अंग्रेजी का आज से आपके साथ शुरुआत करेंगे, थर्ड ऑफ मे है आज 2022, हम उसकी pdf डेली बेसिस पे डालते हैं। देखिए आज डालेंगे, कल नहीं, मतलब फिफ्थ ऑफ मे को मैं डिलीट कर देता हूँ, ताकि वो होता ही नहीं कि अब कि कभी-कभी स्ट्राइक आ जाते हैं कि आप इस तरीके से यूज नहीं कर सकते। भले ही आपने सब्सक्रिप्शन ले रखा है, बट आप ऐसे मतलब जो सोशल साइट्स हैं वहाँ पे अपने pdf को शेयर नहीं कर सकते। तो मैं सिर्फ डेली बेसिस पे करूँगा ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो जाए और आप वहाँ से pdf पढ़ सकें। तो बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया आपका, आगे बढ़ते हैं। इसमें एक खासियत होती है, या बोल सकते हैं कि थोड़ा सा ये रहता है कि ट्वेंटी पेजेस का न्यूज़पेपर रहता है, बट इसमें बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट रहता है। तो सबसे पहले तो मैं आपका सभी का स्वागत करता हूँ। एक, एक होता है ना कि एक अच्छे वे में शुरुआत करते हैं। मैं प्रशांत यादव स्वागत करता हूँ our YouTube channel BPositive में। And let's start today's IndianExpress newspaper discussion. आज तारीख है थर्ड ऑफ मे 2022। सो सबसे पहले जो चार पेजेस होते हैं उसमें तो एडवर्टाइजमेंट ही रहता है। आपने अभी के जी एफ टू मूवी देखी होगी, उसमें एक डायलॉग था, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, वही violence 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 I don't like. तो ऐसा ही होता है कि एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट। कोई भी स्टूडेंट, मतलब student don't like advertisement, but newspaper agencies likes advertisement, क्योंकि they are earning lots of revenue from there. तो इस वजह से वो बहुत पसंद करते हैं। तो देखिए शुरुआत के चार पेजों में उन्होंने दिया है। बाकी हैप्पी बसावा जयंती है आज, इसके बाद आज ईद उल फितर भी है, तो सबको बहुत बहुत मुबारकबाद। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, बात कर लेते हैं खबरों की। खबरें हैं, सबसे पहले पता ही है आज थर्ड ऑफ मे है। सबसे पहली खबर है, आपको पता ही कि हमारे जो पीएम है वो जर्मनी Visit पर गए हुए हैं। तो वहाँ पर उन्होंने बोला है, मतलब कॉन्फ्रेंसेज होते हैं तो वहाँ पर उन्होंने बोला है कि कोई भी युद्ध होता है, इवन न्यूज़ यही, न्यूज़ यही है कि no winner in this war, serious impact on developing and poor countries. तो डेवलपिंग एंड पुअर कंट्रीज़ पे इम्पैक्ट पड़ता ही है वर्ल्ड की कोई भी घटना का, किसी भी इवेंट का फ़र्क पड़ता है। तो पीएम ने कहा है कि इस युद्ध से किसी को फ़ायदा नहीं होने वाला है, no one going to win any kind of war. War में सिर्फ तबाही ही होती है, किसी की कम किसी की ज़्यादा। The same जो थॉट है आवर पीएम कन्वे। कहाँ गए हैं? जर्मनी गए हैं। बात कर लेते हैं जर्मनी में, तो जर्मनी हमारा काफ़ी पुराना अलायंस था। कहा जाता है कि जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम था, जो 1939 के बाद जो हमारे सुभाष चंद्र बोस थे, उन्होंने अपनी आर्मी बनाई थी, तो जर्मनी का काफ़ी सपोर्ट था। जर्मनी इंटरनली बोल सकते हैं कि अपना ओल्ड फ्रेंड मानता है। चलिए कोई बात नहीं। Germany invites Modi ji G seven summit next month. जो जी सेवन नेक्स्ट समिट जो है वो नेक्स्ट मंथ होने वाली है। कहाँ होगी? जर्मनी में। एग्जाम्स में कभी-कभी पूछ देते हैं कि जी समिट अभी हाल में ही कहाँ हुई, तो मोदी जी को इनवाइट किया गया है। ये जी सेवन के कोई परमानेंट मेंबर या मेंबर नहीं है इंडिया अपना, बट स्टिल उनको फॉर होता है ना कि अपने विजन की वजह से, या कोई एक बहुत ही डेवलपिंग नेशन है, बहुत ही ग्रोथ वाली इकोनॉमी है, तो उसको बुला लेते हैं कि आप भी आइए और पार्टिसिपेट कीजिए हमारी उन जो भी बातें हैं। चलिए नेक्स्ट खबर पे पढ़ लेते हैं।
एससी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है can not force vaccination, review vaccine mandate till infection rate low. तो समझ ही गए होंगे आप कि आप किसी को ज़बरदस्ती वैक्सीनेशन के लिए फोर्स नहीं कर सकते। हाँ, आप रिव्यू कीजिए एंड ये जो मैंडेट है कि करवाना है उसको तब तक करवाना जब तक कि इन्फेक्शन रेट है वो कम ना हो जाए। चलिए बात करते हैं यहाँ पर एक, तो अभी आपने देखा होगा कि कल परसों एक खबर आई थी कि बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस फील हुआ एक एयरक्राफ्ट में स्पाइस जेट का, जिसमें कि बहुत लोग आ, मतलब इंजर्ड हो गए। And you can see the pic that देखिए कि इतना ज़्यादा हुआ है कि लोगों के सामान जो है वो जो बिखरे पड़े हुए हैं। तो अगर आपने कभी हवाई यात्रा की है तो आप टर्बुलेंस से वाकिफ़ होंगे, अगर आपने नहीं की है तो I just try to convey कि क्या होता है उसमें। एक्चुअली क्या होता है कि जब हमारा एयरक्राफ्ट टेक ऑफ करता है तो आफ्टर जो होता है ना कि लेयर्स कहीं ना कहीं हमारी जो वायुमंडलीय जो एटमॉस्फेरिक लेयर्स या हो सकते हैं कि प्रेशर लेयर्स जो होती हैं वो एक के बाद दूसरा क्रॉस करता है तो सर्टेन जो एयर फ्लोज होते हैं वो डिस्टर्ब करते हैं या या बोल सकते हैं कि अटैक करते हैं हमारे एयरक्राफ्ट पे। तो एट that time जो एयरक्राफ्ट की स्पीड होती है, स्पीड के साथ साथ उसका जो शेप होता है उसके तहत एक जोर का झटका लगता है। उस झटके को नेचुरली टर्बुलेंस बोला जाता है। टर्बुलेंस मतलब समझ रहे हैं ना, टर्बुलेंस मतलब हो जाता है कि थोड़ा सा घबरा जाना या बहक जाना टाइप। तो वही चीज़ है। अब इसमें बोला जा रहा है कि ये जो चीज़ हुई, टर्बुलेंस होता है एक एक लिमिट पर होता है, बट इतना ज़्यादा कि लोग इंजर्ड हो जाएं, उस पर डीडीसीए जो अपना है directorate general of civil aviation, वो बोला कि इस चीज़ का वो इशू करेंगे, देखेंगे कि आखिर क्या हुआ। एंड जितने भी क्रू मेंबर थे उनको सारे सबको ऑफ ड्यूटी कर दिया गया है एंड पूरे डिटेल में देखा जाएगा, because एक लेवल तक चलता है बट ये बहुत ज़्यादा था। कहा जा रहा है कि आ, बहुत ज़्यादा लोग इसमें सेवरल पैसेंजर्स जो थे वो इंजर्ड हुए हैं, two of them in ICU. तो सोचिए कितना ज़्यादा भयानक टर्बुलेंस होगा, जान माल पे आ जाता है। तो ये खबर थी, I hope आपको समझ में आया होगा। इसके बाद नेक्स्ट खबर की बात कर लेते हैं। Behind record gold in Greece, a stubborn weight lifter and a fifty K G rice sack in Pune village. देखिए पूरी न्यूज़ ये है कि वही है कि एक गोल्ड जीत जो ग्रीस में अभी हमारा जूनियर वर्ल्ड चैम्पियनशिप हुआ, वहाँ पर एक जो पागल टाइप बोल सकते हैं, एक वेट लिफ्टर, मतलब हमारी जो एक ट्वेल्व ईयर ओल्ड एक लड़की थी, बोल सकते हैं बालिका थी, बहुत ही बहादुर, उसने गोल्ड जीता है। उसके पीछे की कहानी ये है कि ये अपने फादर की हेल्प करती थी जब बारह साल की थी। तो जो फिफ्टी के जीज़ के राइस के सैक्स, सैक्स मतलब होता है जो कट्ठे होते हैं ना, जिसको हम लोग लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं कि बोरी, बोरा जो होता है ना, एक कट्ठा हो गया, एक एक पीस ऑफ फिफ्टी के जीज राइस हो गया, या हो सकते हैं कि जो हमारे ग्रेन्स होते हैं उनका हो गया। तो उसको बड़े ईजिली उठा उठा के रख रही थी ट्वेल्व ईयर की जब थी। तो जब वहाँ पे लोग गए, उन्होंने देखा कि यार ये तो कुछ कर सकती है, देन उसको वहाँ से पिक किया एंड ट्रेनिंग किया। आज उस बंदी ने, मतलब वो एटीन ईयर्स की हो चुकी हैं और उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है वर्ल्ड जूनियर चैम्पियनशिप में जो होता है वेट लिफ्टिंग का। नाम है उनका मवल तुलका, पुणे की हैं, ठीक है। तो याद रखना है कि याद रखना नहीं, एक, एक काफ़ी मोटिवेटिंग ये इन्फॉर्मेशन या बोल सकते हैं कि एक, एक हो जाता है ना कि क्या होता है कभी कभी मोटिवेशन हमें किसी भी चीज़ से मिल जाता है ना, तो that might be a kick for motivation कि हमें कहीं से भी कोई इंसान उठ जाता है तो मोटिवेशन ढूँढने की जरूरत नहीं है कि हम संदीप माहेश्वरी के वीडियोस देखें तब वहाँ से मोटिवेट होंगे। नहीं नहीं, हमें अपने आसपास की चीज़ों से ही न्यूज़, कि, किसी न्यूज़ को पढ़ के ही मोटिवेशन आ जाता है। राइट नाउ यहाँ पे देखिए कि जो हम काम कर रहे थे या जो ये बच्ची काम कर रही थी वो उसी काम में इतना ज़्यादा महारत हासिल कर ली कि आज पूरा विश्व जान रहा है उसे। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पर एक बोला जा रहा है, नेक्स्ट खबर है कि इन बंगाल लोन, मतलब अकेली सीपीएम जो लेड सिविक बॉडी है उसने पूरे जो पॉलिटिशियंस का है, पॉलिटिक्स, प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स का है, उसको पार्ट्स पढ़ा दिया, सिखा दिया। In Bengal lone CPM led civic body lessons in practical politics, मतलब एक अभी से आप समझ गए होंगे ना कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यही है कि बंगाल की एकमात्र सीपीएम लेड जो सिविक बॉडी है उसने प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स क्या होती है उसका ज्ञान दे दिया। हुआ ये कि अभी बंगाल में जो म्यूनसिपैलिटीज़ के चुनाव हुए थे तो वहाँ पर इस पार्टी की जो सिविक बॉडी जो थी उसने 113 सीट में से 108 सीटें जीती, ठीक है। तो ये हुआ कि मतलब पूरे के पूरे ही धराशायी कर दिया। तो उन्होंने बताया कि कैसे प्रैक्टिकली पॉलिटिक्स को ओवरकम करना है, उस पर अपना महारत हासिल करवानी है, उसके बारे में ये एक क्या कहते हैं न्यूज़ है। हाँ, फिर वही बात, अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप टेलीग्राम में जाके और डिटेल से पढ़ सकते हैं। बाकी न्यूज़ क्या है ये आपको समझ में आ जानी चाहिए। इसके बाद एक यहाँ पर ये फिर से एक ऐसी न्यूज़ आई है, ज़्यादातर लोग ध्यान नहीं देते। Zomato workers among three died in East Delhi accident. हुआ ये कि जोमेटो आपको पता ही है कि थर्टी मिनट में, पंद्रह मिनट में हम आपको डिलीवरी करेंगे। ये कंपनी ने तो कर दिया कि ठीक है हम आपको पंद्रह मिनट में डिलीवरी करके दिखाएंगे, बट जो हमारे देने वाले होते हैं, जो बाइक से राइड करके जाते हैं, उनके लिए बहुत बड़ी दिक्कत हो गई है। तो यहाँ पर नाम गुड्डू गुड्डू करके हैं, ये ही मेट विद एन एक्सीडेंट, और वो एक्सीडेंट इतना फैटल हुआ कि नॉट ओनली हिज लाइफ, बाकी दो लोगों की और जान गई। हुआ ये कि ये अपनी बाइक से जा रहे थे, सामने से एक कार आ रही थी एंड दोनों ऐसे मिले कि कार भी पाँच छः जो होती है ना राउंड सर्कल मारते हुए चली गई, मतलब फिलिप्स मारते चली गई। तो वहाँ पर उसमें भी दो लड़कियाँ थीं, एक ज्योति करके और एक भारती करके, कहा जाता है कि वो बहनें हैं। और ये जो गुड्डू प्रसाद थे वो थर्टी ईयर्स के, तो तीनों लोगों की ऑन द स्पॉट डेथ हुई। तो ये चीज़ कंसर्निंग है नॉट ओनली हमारे ट्रैफिक जो जितने भी इंतजाम हैं उनके लिए, और स्पीड का भी, क्योंकि और ऐसी कंपनीज़ के भी, क्योंकि आप पंद्रह मिनट बीस मिनट क्यों देते हैं, हालांकि लोगों को भी रहता है। चीज़ें ठीक हैं बट टेक्नोलॉजी और बेहतर की जा सकती है। आप, आप ज़्यादा अपने फ्रेंचाइजीज़ खोलिए पास पास में ताकि लोगों को दूर ना जाना पड़े, एंड टाइम डिले सेंसिटिव बनाइए इस पूरे माहौल को, क्योंकि खाने को दस मिनट लेट पहुंचाने के चक्कर में आप खुद ही लेट हो गए, लेट आई मीन स्वर्गीय जो नहीं लेट लगा लेते हैं। तो ये काफ़ी दुख भरी न्यूज़ है एंड आई होप कि ऐसी एजेंसीज और गवर्नमेंट इस पर ध्यान करेगा।
चलिए, एक यहाँ पर एक बहुत बड़ी खबर है या अच्छी खबर बोल सकते हैं कि दिल्ली गवर्नमेंट जो स्कूल्स हैं will soon teach French in their student. देखिए, पहले क्या होता था कि दिल्ली ने में C B S E board, I C S E board चलता था। अभी क्या है, जैसे यूपी बोर्ड अलग से होता है, एमपी बोर्ड अलग से होता है, केरला बोर्ड अलग से होता है, मतलब हर एक state having its own educational जो बोर्ड होते हैं वो, ठीक है। तो दिल्ली ने कहा कि यार हम क्यों पीछे रहें, तो दिल्ली ने अपना एक Delhi board of school education D B S E open किया है। कब किया है? पिछले साल किया है। आपको पता है जब से केजरीवाल जी आए हैं बहुत कुछ सुधार हो रहा है, बहुत कुछ चीज़ों में बदलाव हो रहा है। तो ही स्टार्टेड अ न्यू बोर्ड, ठीक है, जिसका नाम है डी बी एस ई। अभी समझ गए होंगे। अभी इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने फ्रेंच गवर्नमेंट से एक मेमोरेंडम साइन करवाया और उन्होंने कहा कि हम आपका जो करिकुलम है, करिकुलम इन द सेंस कि आपकी जो लैंग्वेज है वो हम अपने यहाँ पे लोगों को पढ़वाएंगे, उस लैंग्वेज को पढ़वाएंगे एंड काफ़ी कुछ हम आपसे भी सजेशन ले सकते हैं, आपसे हेल्प ले सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंच से एक मेमोरेंडम साइन हुआ और उसके बाद बोला जा रहा है कि जो दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल है, याद रखना उत्तर प्रदेश के जैसे आपने देखा होगा अगर आप एमपी के तो वहाँ पे जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं, जो प्राथमिक विद्यालय बोलते हैं, तो यहाँ पर उसकी बात हो रही है कि जो दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स हैं तीस से ज़्यादा अब उसमें फ्रेंच पढ़ाना शुरू किया जाएगा। और वो किसके बेसिस पे चलते हैं, उन पे उन पे कौन सा करिकुलम लगता है, वो Delhi board of school education मतलब डी बी एस ई का। ये सी बी एस ई और आई सी एस ई वाले तो कहीं ना कहीं आगे चल के उनके पास ऑप्शंस रहते हैं कि आपको एक दो तीन चार सब ऐसी लैंग्वेजेस रहती हैं जहाँ पे आप किसी को चुन सकते हैं, बट ये दिल्ली गवर्नमेंट के जो स्कूल्स हैं उनकी बात हो रही है। अब आप ये न्यूज़ को समझ गए होंगे ना, तो अभी शुरू हो जाएगा, बहुत कुछ कर रही है। अभी पिछले ईयर ही D B S E launch किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। बाकी ईद उल फितर है, मुबारकबाद दे रहे हैं, मैंने भी आपको पहले ही दे दी है। काफ़ी बड़ा वीडियो ना हो ये, इस वजह से मैं काफ़ी क्लिप्स में और न्यूज़ आपके समझ में आ जाएं। इसके बाद अगर आप pdf से जाके पढ़ेंगे तो आपको और ज़्यादा समझ में आ जाएंगी। सेकेंड चीज़ है कि हम जो बिल्कुल पॉलिटिकली मोटिवेटेड होंगी या पॉलिटिकल मतलब होता है ना कि पॉलिटिक्स से ओत प्रोत होंगी, तो उनसे हम बचेंगे उन न्यूज़ से उनको आपके सामने डिस्कस करने के लिए, ठीक है। बाकी आपको पता ही कि डी के सौ साल पूरे हुए हैं, तो कैसे वो कॉलेज तीन मतलब साढ़े सात सौ स्टूडेंट से बहुत बड़ा यूनिवर्सिटी बनी, उसके बारे में बात बताया जा रहा है, जो कि इतना हमारे लिए जानने के लिए नहीं है, उनकी हिस्ट्री में हमें क्या ही जानना, ठीक है। इसके बाद है drivers die after school bus rams into tractor, ठीक है। तो यहाँ पर एक वर्ड सीख सकते हैं हम, रैम्स, इस लिखा रैम्स है, कहीं ना कहीं इसको रैम बोलते हैं। रैम, रैम का मतलब होता है कुचल देना, ठीक है, या दबा देना, चकनाचूर कर देना, तो वही है। अब driver dies after school bus rams into tractor. तो जब इस तरह के एक्सीडेंट होते हैं तो होता ना कि जब मटेरियल और मैन का सामना सामना होता है तो ऑलवेज जो विन होती है वो मटेरियल की होती है। हम दीवार से टकराएंगे, हम पत्थर से टकराएंगे, हम लोहे से टकराएंगे, हम किसी से टकराएंगे, लॉस जो होना है वो ह्यूमन बॉडी का ही होना है। कहीं ना कहीं ऐसे एक्ट में ह्यूमैनिटी का भी हो जाता है।
चलिए बात करते हैं गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स की। तो यहाँ पे पॉलिटिक्स वाली न्यूज़ेज़ हैं, आपको पता ही हम बचते हैं हमेशा और हमेशा बचेंगे। यहाँ पर एक नोटिस आया है, Jharkhand CM gets EC notice over mine lease. देखिए एक चीज़ और होती है, जो हिंदी न्यूज़पेपर होते हैं उनका कुछ शॉर्ट फॉर्म नहीं होता, वो प्योरली क्योंकि हिंदी भाषी बड़े मतलब सुंदर भाव के होते हैं ना। <laughs> हालांकि मजाक कर रहा हूँ, मेरा इसका कोई वो नहीं है कि सारे सारे भाषाओं के लोग सुंदर भाव के होते हैं। वो जो न्यूज़पेपर होता है उसमें कुछ भी शॉर्ट फॉर्म नहीं होते, कुछ भी वो जो उनके बेसिक वर्ड्स होते हैं वो यूज नहीं करते। बट जो English न्यूज़पेपर होते हैं they follow a typical trend, समझ रहे हो ना, उस ट्रेंड को फॉलो करते हैं and they always strict on that, वो उस पर फोकस भी करते हैं। तो अब यहाँ पे जैसे हो गया सीएम, तो अपने वहाँ पे सीएम नहीं लिखते, मुख्यमंत्री ही लिखेंगे, पूरा मुख्यमंत्री होता है। बट यहाँ पे सीएम तो आपको ईसी यहाँ पर ऐसे वर्ड लिखेंगे, जैसे ऊपर मैंने आपके साथ एक न्यूज़ डिस्कस की थी जहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को एससी लिखा गया था, तो यहाँ पे वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ही लिखेंगे हिंदी में, बट English में थोड़ा, तो आपको इस इन चीज़ों में भी आपको अक्लेमेटाइज होना है, इन चीज़ों में अभ्यस्त होना है कि कैसे होते हैं। तो ईसी यहाँ पर इलेक्शन कमीशन है, ठीक है। धीरे धीरे जैसे आप दो चार पाँच दस दिन देंगे टाइम, अगर आप नए हैं, हालांकि मुझे पता है जो लोग सुन रहे होंगे वो सारे लोग बहुत अपर लेवल के होंगे, बट स्टिल अगर कोई शुरुआत अभी इनिशिएटिव ला रहा है या अभी शुरू कर रहे हैं इस अपने ट्रांजिशन फेज़ को, तो उनके लिए सब मैं बताना चाह रहा हूँ कि ऐसे शॉर्ट फॉर्म्स, ऐसे वर्ड मीनिंग्स आती रहती हैं। vatshika ma'am एक इनिशिएटिव लाई थी फाइव वर्ड्स फॉर फन, वो इसी IndianExpress के वर्ड मीनिंग्स को बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब करती थी, पांच वर्ड्स लेती थी फिर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती थी विज न्यूज़ क्या थी। तो आप वहाँ से अपनी वोकैब को और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो आप जाएंगे प्ले, प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा फाइव वर्ड्स फॉर फन, तो अगर वो आप देखेंगे तो न्यूज़पेपर पढ़ना और आसान हो जाएगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप वो भी देखिए, वो hardly five to ten minute के इन बिटवीन का रहता था एक वीडियो, तो आप उससे देख सीख सकते हैं बहुत कुछ। चलिए यहाँ पे है ईसी जो इलेक्शन कमीशन है उसने नोटिस किया है। अब देखिए इलेक्शन कमीशन नोटिस कब दे सकता है? इलेक्शन कमीशन नोटिस तभी दे देता है जब कोई वायलेशन होता है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट का, ठीक है। तो अभी क्या हुआ है कि झारखंड ने जो कोल माइंस हैं उनको लीज पर दिया है, बोला जा रहा है कि वो इलीगली तौर पे दिया जा रहा है, मतलब वो सही से लीगलाइज वे में काम नहीं किया गया है। तो यहाँ पे ईसी ने बोला है, आप ईसी मतलब समझ ही गए होंगे कि इस तरीके का तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के खिलाफ हो रहा है, violation of section nine A हो रहा है। तो झारखंड के जो सीएम है उनको इस तरीके का एक नोटिस दिया गया है कि आप आप बताओ कि मैं आप पर क्यों ना कार्रवाई करूं, एक इलीगल या बोल सकते हैं करप्ट जो कर, करप्शन का आपने एक्ट किया है उसके अगेंस्ट। तो अब इसका देखे जाएगा देखा जाएगा क्या होगा। तो इसका होता क्या है कि अगर कोई किसी को रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट के अगेंस्ट में कोई वर्डिक्ट सुनवाया जाता है या कन्विक्ट मिलता है तो उसको क्या क्या हो सकता है। तो a person who having held an office under the government of India, उसी को मिलता है, ऐसे नहीं कि किसी को भी दे दिया। अब जैसे एक आम नागरिक है, उस पर आप उसको आप क्या लगाओगे, उसको नोटिस क्या दोगे, उसको उसको मतलब ही नहीं है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट से, वो उनको लोगों को दिया जाता है जो गवर्नमेंट पोस्ट पर बैठे हैं, उनके लिए दिया जाता है, या गवर्नमेंट के हों या स्टेट गवर्नमेंट के हों, और कोई काम ऐसा करते हैं जो कि करप्शन या डिसलॉयल्टी का हो। अब करप्शन तो आप समझ ही रहे होंगे करप्शन क्या होता है। डिसलॉयल्टी का मतलब होता है कि हम जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रहे हैं तो हम ऐसा काम करें कि उस ऑर्गेनाइजेशन का फ़ायदा ना हो, ठीक है, वो डिसलॉयल्टी होता है। इसके बाद और कुछ चीज़ें हैं, तो अभी आपको समझ में आ गया ना ये पूरा न्यूज़ के प्रकरण क्या है। चलिए, मेरा मेन मोटो यही रहेगा कि मैं आपको समझा सकूँ कि न्यूज़ क्या है, बता सकूँ। इसके बाद Prashant Kishor hints for forming new party. Prashant Kishor, हालांकि नाम तो मेरा ही है, मैं उनका नाम प्रशांत किशोर है, मेरा प्रशांत कुमार है, चलिए कोई नहीं। इस, उन्होंने हिंट दी है कि अब एक नई पार्टी बनाएंगे। प्रशांत किशोर कौन है, इनके बारे में एक छोटा सा, प्रशांत किशोर क्या है कि ये एक बोल सकते हैं कि साइंटिस्ट ऑफ पॉलिटिकली जो आ, हमारा इन्वायरमेंट है उसके साइंटिस्ट हैं। मतलब उन उन्होंने लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ाई की है, लोगों को समझा है, उन्होंने ट्रेंड समझा है कि किस तरीके से जो मतलब लोग हैं उनकी थिंकिंग काम करती है विद रिस्पेक्ट टू पॉलिटिकल जो पार्टीज़ होती हैं उनके। तो कैसे लोग किस पार्टी के साथ कब जाते हैं, कब उनसे दूर भागते हैं, लोगों को कैसे कोई पार्टी लुभाती है, इस पर काफ़ी काम किया है। और उन्होंने काफ़ी, जैसे नीतीश मॉडल हो गया और बीजेपी को काफ़ी मतलब भारी भरकम में जीत भी दिलाई। कहा जाता है कि उन्होंने कहा था कि बंगाल में जो चुनाव हुए थे जिसमें हमारी ममता दीदी बहुत बड़े मात्रा में जीती थी, बहुत ज़्यादा वोट मतलब वोटिंग उनको सीट्स मिली थी, तो वो उन्होंने पहले डिक्लेयर कर दिया था कि ममता जी ही जीतेंगी। तो कहे कहे बोला जा सकता है कि पॉलिटिकली एक विद हैं, एक बहुत ही विद्वान व्यक्ति हैं, तो वो अब बोल रहे हैं कि एक नई पार्टी बनाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कि PM swipe at previous government tubelight. तो पीएम ने एक कटाक्ष मारा है कि जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी वो एज ए ट्यूबलाइट थी, अभी काम तो एलईडी का है। <laughs> उन्होंने बोला है कि पहले क्या था कि एक देश था बट संविधान दो थे, तो क्यों इतनी देर हुई? पुराने ज़माने में कहते थे कि ट्यूबलाइट, ज़माने में कहते थे कि ट्यूबलाइट तो ट्यूबलाइट है, अभी ज़माना आ गया एलईडी का कि प्रेस करो ख़त्म। तो वही उन्होंने बोला है कि पहले जैसे जे एन के में इंडिया और जे एन के दो देश तो एक देश तो था बट कॉन्स्टिट्यूशंस राइट्स अलग अलग थे, तो उस सारी चीज़ों को एक कर देने की वजह से उन्होंने बोला है। कहाँ अभी गए कहाँ हुए हैं, जर्मनी, तो स्पोक पर्सन ने वहाँ से बोला है, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कि S C high court seeks government stand over plea on bigamy polygamy among Muslim. देखिए दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि जो मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक पिटीशन पर सीकिंग दैट कि जो हमारे मुस्लिम्स हस्बैंड्स होते हैं, एक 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 मतलब एक प्लिया के अगेंस्ट ये बोला जा रहा है कि जो मुस्लिम हस्बैंड्स होते हैं उनकी एक्ट ऑफ बाईगैमी, बाईगैमी मतलब होती है दो शादियाँ, और पॉलीगैमी, पॉलीगैमी का मतलब होता है कि बहुत सारी शादियाँ करना, एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, जबकि in absence of written consent from their existing wife. होता क्या है कि जैसे मुसलमान में, मुस्लिम में जो वर पक्ष होता है, जो जब जो हस्बैंड पक्ष होता है, उसमें क्या करते हैं कि हस्बैंड एक से ज़्यादा शादी कर सकता है without any written consent from his wife. कि अगर जैसे वो एक लोग हो गए, दूसरी भी शादी कर लेते हैं, वाइफ से रिटन कंसेंट मांगने की जरूरत नहीं है। हिंदू धर्म में ऐसा नहीं होता। तो दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि इस चीज़ों पे गवर्नमेंट एक रूल बनाए, वही रूल जो आजकल आपको पता ही है कि हमारा आर्टिकल 45 जो यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहा है कि जो हिंदू पर रूल अप्लाई होंगे वही हर एक किसी पर, मतलब नॉट हिंदू, मतलब इंडिया का कोई सिटीजन है तो ही imposes the similar law and regulation. तो वही बात हो रही है कि इस तरीके का अगर होता है तो आप एक नया कानून बनाइए और कम से कम रिटन जो कंसेंट है वो तो वाइफ से होना चाहिए अगर दूसरी शादी की जा रही है, इसकी बात की जा रही है। तो देखते हैं गवर्नमेंट इस पर क्या बात विचार विमर्श करती है। एंड आई होप कि बहुत जल्दी बहुत कुछ सुधार आए हमारे और भी जो गवर्नमेंट के जो ऐसी नीतियाँ हैं उसमें। चलिए, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी चीज़ है कि एक जो एक चैरिटेबल ट्रस्ट है जीव दया करके, उसके केयर टेकर हैं जो कि एक जुवेनाइल बुलबुल को देखो फीडिंग करते हुए, ये अच्छी फोटो है, आप देख लीजिए। जुवेनाइल मतलब होता है कि तुरंत पैदा ही हुई या बच्ची, छोटा बच्चा टाइप बोल सकते हैं। चलिए, इसी वर्ड मीनिंग आप थोड़ा बहुत सीखेंगे। इसके बाद कोविड एक्सी वेरिएंट, आपको पता ही है कि इस समय जो लहर चल रही है वो कोविड का एक्सी वेरिएंट वेरिएंट है किसका, आ, आप कमेंट करके बताइए कि इस समय किसका चल रहा है, ठीक है, ओमिक्रॉन का ही है, क्या कमेंट करेंगे आप। चलिए, तो इसमें है कि ऑफिशियल्स जो है उन्होंने बोला है कि कोई नो कॉज फॉर अलार्म, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक्सी वेरिएंट भी फैलेगा और अपने आप ख़त्म हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए, तो अभी डरने की जरूरत नहीं है, बट हाँ प्रिकॉशन लेना हमारे हाथ में है और हम वो लेके रहेंगे, क्योंकि आजकल आपको पता ही है हीट वेव्स वगैरह। चलिए न्यूज़ ही आ गई, बात कर लेते हैं यहाँ पर बात, इसके बाद बातें कर लेंगे। Changes of changes of thunder rain, मतलब थंडर और रेन का चेंजेस हो रहा है, आने वाले हैं। आईएमडी जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है, जो कि हमारे जितने भी मेट्रोलॉजी से संबंधित, मेट्रोलॉजी मतलब होता है जो अपना आ, रहता नहीं है ये बारिश वारिश वाला जो वातावरण का जो भी डिपार्टमेंट रहता है उसको बोलते हैं, जो कि बताता है कि कितनी बारिश होगी, सूखा पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, हीट वेव कैसी रहेंगी, टेम्परेचर क्या रहता है वो। तो आईएमडी ने बोला है कि heat wave to abate from today. तो हीट वेव जो होती हैं वो क्या होती हैं, वेव मतलब वेव, हीट मतलब गर्म, सिंपल सा वर्ड सम वो है, इसी से आप समझ सकते हैं। क्या होता है कि वेव्स होती हैं जिनका जो जो मास लेके चलती हैं, वो जो एयर लेके चलती हैं, एयर मास लेके चलती हैं, उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो वो हीट वेव क्या करती हैं, जब किसी भी ह्यूमन बॉडी पे या किसी भी पेड़ पे या किसी भी एरिया पे जाती हैं तो वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालती हैं, क्योंकि वो जो हमारे एनवायरनमेंट का जो वाटर होता है या बोल सकते हैं कि हमारे एयर का जो मॉइस्चर होती है उसको एकदम से ख़त्म कर देती है। तो जो एयर होती है वो एकदम से तीक्ष्ण हो जाती है ना, सीवियर हॉट हो जाती है, उसको बोलते हैं heat wave. I hope heat wave आपको समझ में आ गया होगा। तो बोला जा रहा है कि अब थंडर और बारिश होगी तो अब आपको पता ही है कि जो मॉलिक्यूल्स होंगे हीट वेव के, जो एयर मास है उसका, वो थोड़े से मॉइस्चराइज होंगे तो हमारा जो उसका टेम्परेचर होगा वो कम हो जाएगा। अभी आपको हीट वेव का कंसेप्ट भी समझ में आ गया होगा। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर एडिटोरियल पेजेस की। तो एडिटोरियल पेजेस में मैं सिर्फ आपको बताया करूँगा कि क्या है, आप उसको एक्सप्लेन में पढ़ लीजिएगा। मैं थोड़ा सा, क्योंकि पूरा बताने बैठेंगे तो अब यही वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है। आई होप कि आप सब लोग एंड फिंगर्स क्रॉस्ड कि आप सब लोग ये वीडियोस पूरा देखें जितने भी सीरीज़ में आएंगे, लेकिन टाइम नहीं होता ना, मुझे भी पता है, आपको भी पता है। तो एडिटोरियल्स आप खुद ही देखिएगा, मैं सिर्फ उसका जिस्ट बता दिया, दिया करूँगा आपके साथ। Reset after Ukraine, PM Modi आपको पता ही गए हुए हैं, कहाँ गए हुए हैं, यूरोपियन Visit, मतलब अभी जर्मनी में गए हुए हैं। उन्होंने कहा है कि यूक्रेन युद्ध के बाद अब एक वर्ल्ड को नीड है एक रीसेट की। एंड रीसेट मीन्स कि अभी फिर से होता ना कभी कभी जब हम थक जाते हैं then एक हम छोटी सी शॉर्ट स्नैप, मतलब छोटी सी नींदरा मारते हैं, इसका हमें लगता है कि यार नाउ अब हम रीसेट हो गए। तो ऐसे ही एक देश मतलब पूरे सॉरी विश्व को ज़रूरत है कि थोड़ा सा काम होके कुछ सोचे एंड then फिर जो जितनी भी एंजाइटीज़ हैं हमारी उन पे काम करे। अभी एंजाइटी में और एंजाइटी मतलब एक प्रकार के हमें दुख दर्द हैं और दुख दर्द झेल उनको सहने की ज़रूरत नहीं है। अभी थोड़ा सा we will take time and एक रिसेट की ज़रूरत है हमारे पूरे एनवायरनमेंट, जो वर्ल्ड के एनवायरनमेंट के। इसके बाद स्लो मेडिसिन, ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, इसको आप ज़रूर पढ़िएगा। इसमें हो रहा है countering hegemony of English in medical education must be a gradual process. देखिए अभी आपको पता ही है कि भारत हिंदी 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 बोल रहा है और ये अच्छी बात है कि हमें अपने देश की एक भाषा को आगे बढ़ाना चाहिए। वो लोगों के जनमत होना चाहिए कि किस किस भाषा को आगे बढ़ाना है, क्योंकि जो हमारे तमिल क्षेत्र के लोग हैं या मलयालम या और भी बहुत सारी ऐसी हमारी जो भाषाएं हैं उनको लोग अपना अपना महत्व देते हैं। सारी भाषाओं का अपना अपना महत्व है। कॉन्स्टिट्यूशनल के आर्टिकल सॉरी क्या कहते हैं हमारा जो शेड्यूल एट है उसमें हमने बाईस भाषाएं रख भी रखी हैं और भी बहुत सारी भाषाओं को जोड़ने की बात भी हो रही है। वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेसेस हैं, बट कहीं ना कहीं हमारे देश की एक भाषा होनी चाहिए जो कि विश्व हमें उस भाषा से जाने और जहाँ तक लोगों का मानना है कि हिंदी वो भाषा होनी चाहिए। चलिए, तो अभी क्या था कि जो हमारा एजुकेशनल करिकुलम है वो भी सोचते हैं कि हमारा हिंदी में हो। अब मेडिकल का जो फील्ड होती है जिसमें डॉक्टर्स बनते हैं, जो डॉक्टर्स क्या जितने भी मेडिकल के हर छोटे से लेके बड़े तक का जो भी अवधा होता है उसमें सारा जो हेजीमनी है वो English की है। अब उस हेजीमनी को मतलब उसके पूरे जो बहाव को रोकने के लिए एक ग्रेजुअल, ग्रेजुअल मतलब मजबूत एंड परपेचुअल, परपेचुअल मतलब लगातार, ऐसा प्रोसेस होना चाहिए ताकि धीरे धीरे अगर देखिए कभी कभी क्या होता है कि हम होता है ना कि हम अगर दस किलोमीटर की रेस दौड़ रहे हैं तो अगर हम शुरुआत में एकदम से बहुत तेज़ दौड़ गए तो हम दस किलोमीटर पहुंच भी नहीं पाएंगे। मतलब कि we will not achieve our aim.
एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे और बता दूँ कि there is a lot of difference between target and aim. ठीक है, किसी एम को पाने के लिए वी हैव या we make so many targets. तो वही होता है कि हमें टारगेट अचीव करने, मतलब एक एक टारगेट बनाने हैं टू गेट our एम। तो वही करना है कि ग्रेजुअली और परपेचुअली किसी काम को करेंगे तभी जाके हम अपने एम तक पहुँचेंगे। नहीं, हमारा टारगेट अगर 200 मीटर तक दौड़ने का है और हम बहुत तेज़ दौड़ेंगे तो सिर्फ टारगेट पूरे करेंगे, टारगेट पूरे नहीं करना। जैसे कि हमें English हिंदी में करना है तो कर दिया, हमारा मेन एम है कि हमें अपनी हिंदी भाषा को आगे बढ़ाना है। तो यही इसमें बोला जा रहा है कि स्लो मेडिसिन मतलब है कि एक स्लोली हमें क्रम से लाना है और हमें हिंदी में लाना है। फिर हिंदी, क्योंकि आप सिर्फ एक सब्जेक्ट को अगर हिंदी में ला देंगे के साथ साथ आपको पूरा इंफ्रा चेंज करना पड़ेगा। आपको मेडिसिन्स जो लानी होंगी वो भी आपको हिंदी में बनवानी होंगी या बाइलिंगुअल बनवानी होंगी। आपको जो और भी ऐसी चीज़ें हैं उनसे टाई अप करना पड़ेगा। फॉरेन जो लोग हैं उनसे भी आपको इस तरीके से टाई अप करना पड़ेगा कि मेडिसिन्स भी ऐसे लाएँ ताकि हिंदी भाषा में हो सके। तो बहुत सारी चीज़ें आएंगी इस टाइम पे। तो इसी में है कि कैसे हमें English की हेजमनी को कम करना है ताकि हम अपने देश को सुदृढ़ कर सकें। आपको पता ही है कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में अभी जो एम बी बी एस के कोर्सेज़ हैं उसमें उन्होंने बोला कि that course also available in Hindi. तो ये चीज़ बताई जा रही है, उस, उस पर उन्होंने बोला है कि हमें कंसिडरेबली ऐसे सेगमेंट्स लाने हैं मेडिकल फील्ड में, आज से शुरू करने हैं बट ग्रेजुअली एंड परपेचुअली। समझ गए ना आप। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें कि द आइडियाज़ पेजेस की, तो इसमें बोला जा रहा है Europe to centre. PM Modi अभी यूरोपियन टूर पर गए हुए हैं। He can build new paradigm beckoning India, strong commercial and security partnership. होता है ना कि आप किसी भी देश में जाते हैं तो आप इकोनॉमी की बात करते हैं, आप सिक्योरिटी की बात करते हैं, आप वहाँ के अपने जो हम किस देश में किस चीज़ में आगे हैं सर्विसेज में, तो हम आपस में ट्रेड की बात करते हैं। तो वही चीज़ बोली जा रही है कि अब भारत सब कुछ देख के यूरोप की तरफ आगे बढ़े, यूरोप टू सेंटर बढ़े और अपने और अपने साथ साथ सारे देशों का उत्थान करे। इसके बाद कुछ और खबरें हैं जो कि शायद इतनी इंपॉर्टेंट नहीं हैं जो कि मैं आपके साथ करूं। कहीं ना कहीं पॉलिटिकली ये आप बोल सकते हैं कि थीम बेसिस पे हैं। बात कर लेते हैं पेज फिफ्टीन की एक्सप्लेन्ड में। तो एक्सप्लेन्ड में सबसे बड़ी बात यही है, जैसे मैंने आपसे पहले शुरुआत में खबर की थी ना कि एक एयरक्राफ्ट में टर्बुलेंस आया, तो, तो टर्बुलेंस क्या होता है, वाई फ्लाइट्स फेस टर्बुलेंस, ये बताया जा रहा है। कितने काइंड के होते हैं, सेवन काइंड के टर्बुलेंस होते हैं, क्या क्या इंपैक्ट पड़ते हैं। इसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा हर एक वर्ड का, क्योंकि देखिए सेवन काइंड के टर्बुलेंस होते हैं, wind shear, frontal, convective, wake, mechanical, clear air, mountain waves. तो ये इनके बारे में काफ़ी टाइम लगेगा कि आपको, तो मैं एक वीडियो स्पेसिफिकली इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाऊंगा, एक दो दिन में आपके साथ आ जाएगा वो वीडियो, और चैनल पर आप बने रहिएगा। उस पर मैं सारा सब कुछ बताऊंगा टर्बुलेंस क्या होता है एंड टाइप्स ऑफ टर्बुलेंस। फिर इसके बाद इन जो इंटेंसिटी होती है वो क्या होती है, लाइट, मॉडरेट, सिवियर, एक्सट्रीम। तो अभी जो हुआ था वो दैट वाज एक्सट्रीम हुआ था। तो आप बस बने रहिए मेरे साथ, इसको बताऊँगा मैं आपके साथ। इसके बाद अगर वर्ल्ड पेज की बात करें तो यूक्रेन और रसिया चल रहा है। मरियुपोल जो स्टील प्लांट है वहाँ से लोगों को निकाला जा रहा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर तबाही मचा दी है।
इसके बाद वही है, जो यूरोपियन यूनियन है उसने बहुत सारे बैन्स लगा दिए हैं रशियन ऑयल्स पे। जर्मनी भी अब जो है वो भी बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं बैन लगा रही है या बोल रही है कि हम सिर्फ रूबल में ही आपसे क्या कहते हैं लेन देन करेंगे। तो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज हो रहे हैं रसिया पे। चलिए इस, इसके बाद Spain says PM's phone infected by Pegasus. देखिए स्पेन, ये वो छोड़ दीजिए कि स्पेन के पीएम का क्या हुआ क्या नहीं हुआ, इतना हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट है हमारे लिए हो जाता है पेगासस। तो मैंने कई बार, अगर आप हमारे पिछले वीडियोस देख रहे हैं तो मैंने कई बार आपके साथ डिस्कस किया है पेगासस क्या है, एक सॉफ्टवेयर है एंड दैट दैट इज़ एक बोल सकते हैं कि हैजार्डस सॉफ्टवेयर है इन स्पाईवेयर टर्म्स। वो क्या करता है कि हमारे फ़ोन में आता है, हमारे फ़ोन का डेटा लीक करता है, रैंसम मतलब वो क्या करता है कि हमारे डेटा को फिर स्टील कर लेता है, चुरा लेता है। फिर अगर हम कुछ बात कम करना चाहते हैं तो वो फिर हमसे ऑथेंटिकेशन माँगता है, हमसे पैसे माँगता है या कुछ भी, और हमारा जो डेटा है, हमारा जो हम कुछ भी सेंसिटिव डेटा हो सकता है वो स्पाइंग करता है, मतलब दूसरी जगह भेजता है। किसके द्वारा बनाया गया है ये? मिलिट्री जो फोर्स है ऑफ इसराइल उसने बनाया था, अच्छे कॉज से बनाया था। बट वही होता है ना कि कोई भी काम अच्छे के लिए शुरू होता है बट स्लोली स्लोली उस पर बहुत ज़्यादा गंदगी घुस जाती घुस जाती है और आज वो सबसे ख़तरनाक पेगासस जो स्पाईवेयर है वो बन के उभरा है। एग्जाम्स में बात कर लेते हैं, एग्जाम्स में कभी कभी पूछा जा सकता है कि पेगासस है क्या, इसके बाद पूछा जा सकता है कि पेगासस है क्या, मालवेयर है, सॉफ्टवेयर है, स्पाईवेयर है या नन ऑफ द अबव। तो ये सॉफ्टवेयर तो सारे ही होते हैं but it is a kind of spyware. ये क्या करते हैं, देखिए कभी कभी क्या होता है कि जो मालवेयर होते हैं वो हमारे फ़ोन को ख़राब कर देंगे। स्पाईवेयर क्या होता है कि ये जो ट्रोजन्स होते हैं, आपने सुना होगा ट्रोजन्स, ट्रोजन्स क्या होते हैं कि वो आते हैं फिर वो आपके फ़ोन को हैक कर लेंगे, फिर आपसे पैसे मांगेंगे। स्पाईवेयर क्या करता है कि आपके फ़ोन में चुपचाप चला गया, वो स्पाइंग कर रहा है, आपका डेटा दूसरे के पास भेज रहा है, आपको पता ही नहीं है। तो Pegasus is kind of a spyware. इसके बाद बात कर लेते हैं सोना की, तो पचास हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये में सोना है, मतलब fifty thousand nine hundred thirty six. Silver oil मैंने इसमें देख रखा है, आप एक बार देख लीजिए। इंटरेस्टेड एक्चुअली मैं जब शुरुआत में पढ़ता था न्यूज़पेपर तो मैं ये चीज़ें बहुत बहुत देखता था कि सोना चांदी और ये ऑयल सब क्या है। चलिए अभी एक चीज़ और है, आपको पता ही है कि हमारा जीएसटी जो स्लैब होता है वो ट्वेंटी एट सबसे हाईएस्ट है। तो अभी गवर्नमेंट ने कहा है कि अच्छा बहुत सारे लोग कैसीनो में जाके खेल रहे हैं, ऑनलाइन गेमिंग बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उसने बोला है कि ठीक है अब एक काम करो, कैसीनोज, ऑनलाइन गेमिंग, इन सब पे G S T twenty eight percent लगा दो। तो अभी एज ऑफ नाउ जो जीएसटी होगी वो हाइक हो गया ट्वेंटी एट परसेंट, इससे पहले एटीन परसेंट वाले स्लैब में था। बाकी यहाँ कुछ खबरें हैं, आप अगर आप राशि वगैरह देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से राशि वगैरह देख लीजिए। अगर आप सुडोकू भरना चाहते हैं तो आप यहाँ से सुडोकू भर लीजिए, काफ़ी इंटरटेनिंग आता है। चलिए इसके बाद बात करें स्पोर्ट्स की, तो कल आपको पता ही है कि राजस्थान रॉयल्स।